से सुनो, ठीक है ना। अब एकदम ध्यान से, पूरा कंसंट्रेशन और पूरा पार्टिसिपेशन चाहिएगा इस बार, तब इसको डेप्थ में समझा पाएंगे। अगर कहीं भी कुछ गलती होता तो सारा गलती को दूर करना है ना, तो डेप्थ में समझना है इसको एकदम ध्यान से। सिचुएशन समझो, मान लो एक आदमी है, ठीक है ना, आ, मतलब आदमी मतलब वो शेयर होल्डर है हमारा, ठीक है। शेयर होल्डर का बात बाद में करते हैं, पहले ऐसे बोलते हैं कि एप्लीकेशन मनी, अलॉटमेंट मनी और call money. Application money two rupees, allotment five है और कॉल मनी थ्री है। मान लो एक आदमी है, हम कंपनी है, एक आदमी है, मेरा शेयर होल्डर है, उससे पैसा मांगे एप्लीकेशन का, वो एप्लीकेशन का दे दिया। हम अलॉटमेंट का पैसा मांगा, वो दे दिया। हम कॉल का पैसा मांगा, वो नहीं दिया, बोले जाओ पैसा नहीं देंगे। नहीं समझा बात। अब जब वो पैसा नहीं दिया मतलब ये पैसा क्या बन गया, कॉल्स इन अरियर। हम बोले पैसा दे, तो बोलता दिच्ची दिच्ची। हम बोला फिर दस दिन बाद जाके बोले भाई पैसा दे, बोलता दिच्ची दिच्ची। फिर दस दिन बाद गया, बोलता दिच्ची, मन तो क्या कि दिच्ची दिच्ची कर दें उसके साथ, मेरा बात समझ, सारा दिच्ची निकाल दें। अब कितना दिन तक तुम दिच्ची दिच्ची सुनेगा, मेरा बात नहीं समझ रहा है। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, मेरा बात समझिए कि ये आदमी दो रोठो दे दिया और ये वाला पैसा नहीं दिया। तो ऐसा है कि अगर आप companies act पढ़ेंगे तो वहां लिखा हुआ है कि कोई आपका शेयर होल्डर अगर आपका पैसा नहीं देता, बार बार मांगने के बाद भी, इंटीमेशन देने के बाद भी अगर आपको पैसा नहीं देता है, तो कंपनी के पास पावर है कि वो उसका शेयर क्या कर सकता है, फोरफिट कर सकता है। फोरफिट कर लेने का मतलब, हम कंपनी है ना, हम तुम मान तुम शेयर होल्डर है, हम तुम्हारे पास जाएंगे, तुम्हारे हाथ से वो शेयर छीन लेंगे। और छीन, छीन, छीन लिया मतलब तुम समझ रहे हैं, मतलब हम कंपनी किससे, तुमसे, यानी कौन, शेयर होल्डर से ये शेयर छीन लिया। तो छीन लिया मतलब तुम अब मेरे कंपनी का शेयर होल्डर रहेगा कि नहीं रहेगा, नहीं रहेगा। सुना, हम बोलते हैं थोड़ा सा इस चीज को प्रैक्टिकल सिनेरियो में डाल। अब तुम लोग जिस उम्र में ये तो अच्छा समझेगा, ठीक है ना। मतलब ये सिचुएशन कैसा है, मतलब जब कंपनी शेयर होल्डर से शेयर छीनेगा ना, तो कंपनी डायलॉग मारेगा शेयर होल्डर को, जानते हैं क्या, कंपनी शेयर होल्डर को बोल रहा है, आज से तेरा मेरा रिश्ता खत्म। तुम समझ रहे हैं ना, मतलब किस तरफ जा रहा है बात, नहीं हंसी बता रहा है, तुम समझ रहा है। अब तुम लोग ये सब ज्यादा अच्छा समझता है, मतलब मेरे से ज्यादा, मतलब हाँ वही है, वो ब्रेक ऑफ वाला सिचुएशन है पूरा। अब तुम खुद ही सोच, तुम्हारे साथ दो चार बार हो चुका होगा, तो इस वक्त जो जो कहानी होता है ना, एग्जैक्टली यहां पर भी वही वही कहानी है। मतलब पहला डायलॉग क्या मारे, आज से तेरा मेरा रिश्ता क्या खत्म। अगला लाइन क्या निकलता है बोलता मुझसे, बोला हमको क्या पता, सब पता तुम्ही को है सबसे पहले। अब उसके बाद, उसके बाद अगला, अगला डायलॉग बोलते हैं ना, मैं अपने जिंदगी से तुम्हारी सारी यादों को मिटा दूँगा, आता है ना डायलॉग ये वाला। अब यही बात कंपनी शेयर होल्डर को कैसे बोलेगा? कंपनी जो है वो शेयर होल्डर कैसे बोलेगा? बोले मैं अपने बुक से तुम्हारी सारी यादों को मिटा दूँगा। यानी शेयर होल्डर जो है, आई मीन जो कंपनी है, वो अपने बुक से उस शेयर होल्डर का सारा याद को क्या करेगा? मिटाएगा। तो मिटाते वक्त क्या-क्या मिटेगा जरा सोचे, दिमाग लगा। ये आदमी शेयर होल्डर था, इसका सबसे बड़ा प्रूफ किस नाम से था, कौन से अकाउंट से? कैपिटल। मालिक अकाउंट मतलब क्या है? कैपिटल। तो मैंने बोला ना आपकी यादों को मिटा देंगे, तो भाई मालिक का याद था कैपिटल। अच्छा, कैपिटल अकाउंट नॉर्मली क्रेडिट होता है कि डेबिट? क्रेडिट। तो क्रेडिट आइटम को अगर मिटाना है, हटाना है, तो क्या करोगे? डेबिट। तो क्रेडिट को हटाने के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट क्या कर दूँगा? डेबिट। कितना से डेबिट करेंगे? जितना से क्रेडिट किए थे पहले। एकदम एकदम मेरा बात समझ, कितना करेंगे? जितना पहले क्रेडिट किए थे। पूरा ही याद हटाना है, थोड़ा सा भी नहीं रखना है, सब समझ रहे हैं मेरा बात। बोल तो इस आदमी के नाम से बुक्स में कितना रुपया क्रेडिट किए थे? सात रुपया नहीं दोस्त, दस रुपया। सात तो दिखाई दे रहा है, तुम सोच रहा है, मेरा बात समझ ले, टू और फाइव वो दिया भैया, सात रुपया तो लिखे ही है, ठीक है भाई समझ। थ्री का क्या हुआ था मैं सिचुएशन बता रहा हूँ। मैंने कॉल का पैसा मांगा था, तब उसने बोला भैया नहीं देंगे। मेरा बात समझ, जब मैं मांग लिया, आपस में बात नहीं कर, एकदम मजा चला जाएगा, पूरा कंसंट्रेशन यहीं पर दोस्त, आपस में बात किया तो पूरा मजा किरकिरा हो जाएगा। मैं बोल रहा हूँ जैसे ही मैं कॉल का पैसा मांगा, तुमको पता है ना मांगते ही हम लोग क्या एंट्री कर देते हैं, equity share call to equity share capital. यानी अगर ये पैसा मैंने सामने वाले से मांगा है फिर ना वो नहीं दिया, तो जब मांगे थे तो तब तो तीन रुपए उसके नाम से कैपिटल में क्रेडिट कर ही दिए, मतलब ये दे दिया वो तो क्रेडिट है ही, जो नहीं दिया ये भी तो क्रेडिट किए ही है, यानी उसके नाम से टोटल क्रेडिट कितना कर दिए थे, टेन। समझ रहे ना, टेन। तो जितना कॉल्ड अप होगा, जितना टेन उससे मांगे थे तो टेन उसके नाम से लिख दिए थे, तो आज अगर कैंसिल भी करेंगे उसके नाम से, सारी यादों को मिटाना है तो कितना कैंसिल करेंगे, टेन। समझ रहा बात? अच्छा मैंने बोला था सारी यादों को मिटाएँगे, इस नालायक के नाम से बुक्स में एक और याद है, बोलो तो क्या, कॉल्स इन अरियर। क्योंकि जब वो पैसा नहीं दिया था तो हम कॉल्स इन अरियर अकाउंट को डेबिट क्यों होंगे? याद कर, जब वो पैसा नहीं देगा तो हम क्या करेंगे, कॉल्स इन अरियर डेबिट। अब डेबिट की यादों को हटाना है तो क्या करोगे, क्रेडिट। तो भैया हमको क्रेडिट करना पड़ेगा टू क्या, कॉल्स इन अरियर। कितना रुपया, तीन रुपया था।
समझ रहा मेरे बात? सुनना, तुम लोग तो ये सब बात ज्यादा अच्छा समझता है। जब रिलेशनशिप में रहते हैं तो थोड़ा मोड़ा गिफ्ट तो एक्सचेंज हो ही जाता है। समझ रहा है ना बात मेरा? मैं तुम लोग अच्छा समझ रहे होगे सब, थोड़ा मोड़ा गिफ्ट एक्सचेंज हो ही जाता है। नहीं, अब एक्सचेंज मतलब वही है, वो तुमको देगा तुम उसको देगा, थोड़ा मोड़ा हो ही जाता है, ठीक है। उसका लक खराब है वन, ठीक है ना। तो ऐसा है, सुना, जब एक्सचेंज तो होता ही है, अब उसके बाद जब भी जब ब्रेक ऑफ वाला सिचुएशन आता है ना, तो रिटर्न देने का कहानी होता है, ये ले तेरा सामान, ये तुम दिया था ना, ये कार्ड भी तेरा, ये ले, ये गिफ्ट भी तेरा, ये ले, सब रिटर्न जाता है। किंतु कभी-कभी क्या होता है, रिलेशनशिप में ऐसा कुछ गिफ्ट मिल जाता है जो देने का मन नहीं करता। मतलब क्या होता है, सब पहले ये तुम दिया था, ये ले, ये ले, ओह ये अच्छा है, रहने दे, मेरा बात समझ में आ रहा है। और दोस्त एक चीज सोच के देख, पैसे से अच्छा गिफ्ट कुछ हो नहीं सकता, सब रिटर्न हो जाता है, ये रिटर्न कहीं नहीं होता। मेरा बात समझ रहे हो? तो सोच के देख, जब ये कंपनी और ये शेयर होल्डर रिलेशनशिप में थे, उस वक्त शेयर होल्डर ने कंपनी को सेवन रुपीज कैश दिया था। बोलो हाँ, क्या लगता है कंपनी ये पैसा वापस करेगा? बिल्कुल नहीं, मार के रख लेगा। बात समझा? तो मतलब ये जो सात रुपया वो देगा वो कभी जिंदगी में रिटर्न नहीं होगा, वो मार के रख लेगा। पसंदीदा गिफ्ट ना, वो सात रुपए ना, नहीं ये नहीं देंगे, बाकी सब ले जाओ। तो मतलब समझ रहे हैं, तो ये सात रुपया मार के रख लिए, तो मार के रख लिए को इंग्लिश में बोल दिए फोरफिटेड शेयर अकाउंट बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं? फोरफिटेड शेयर सेवन, माने equity share capital debit ten, to calls in arrear कितना थ्री, टू फोरफिटेड शेयर मार के कितना रख लिए सेवन। समझ रहे हैं यहां तक? सुनो ना, तुम लोग ये सब बात ज्यादा अच्छा समझता है तो जरा समझ। ऐसा है कि लाइफ में अगर, लाइफ में अगर एक बार धक्का खा जाए, नहीं समझा रहा मेरे बात, तो ऐसा थोड़ी नहीं है कि उसको दोबारा Reissue नहीं कर सकते। नहीं समझा मेरा बात? मैं शेयर का बात कर रहा हूं। मतलब एक बार हो ही सकता है नहीं बना किसी के साथ तो हम शेयर फोरफिट कर दिया था, पर शेयर तो शेयर होता है। नहीं समझा मेरा बात? तो क्या होता है अगर कोई बाद में जाके कोई अच्छा कैंडिडेट मिल जाए, मैं शेयर का बात कर रहा हूं, तो उसको किसी को Reissue कर देते हैं कई बार, नहीं समझा? तो हम लोग क्या होता है ना, शेयर जो फोरफिट हो जाता है उसको फ्यूचर में जाके Reissue कर सकते हैं, बस अच्छा कैंडिडेट मिल जाना चाहिए वापस से। किंतु क्या है, ऐसा है ना कि तुम सुना होगा सेकंड हैंड माल का दाम मार्केट में कम होता है। नहीं समझा थोड़ा सा बात?
तो क्या होगा, ये वाला शेयर जब वापस Reissue करेंगे ना, तो जनरली ऐसा होता है, जनरली बात कर रहा हूँ कि पूरा पैसा नहीं मिलता है, थोड़ा कम मिल जाता है। तो मान लें हम 10 का शेयर को Reissue कर दिया 8 रुपया में, 8 नहीं चल 9 रुपया में Reissue कर दिए, नहीं समझा, 10 का शेयर था, कितना में Reissue कर दिया, 9 रुपया, तो 1 रुपया क्या हो गया, क्या 1 रुपया क्या दे दिए, डिस्काउंट मत बोलना, डिस्काउंट ऑन Reissue, फर्क पड़ जाएगा क्योंकि पहले दिन समझाए थे शेयर को डिस्काउंट में इशू करना मना है, किंतु Reissue करना मना नहीं है, Reissue कर सकते हैं। तो 10 का शेयर का 9 में अगर मैं Reissue कर रहा हूँ तो 1 रुपीज क्या हो गया, डिस्काउंट ऑन Reissue. अब इसका एंट्री क्या होगा, हड़बड़ाना नहीं, घबराओ नहीं, पैसा आएगा Reissue के वक्त तो क्या करेंगे, बैंक अकाउंट डेबिट, डिस्काउंट है भाई तो डिस्काउंट है तो क्या होना चाहिए, डिस्काउंट डेबिट टू क्या, इक्विटी शेयर कैपिटल। बात समझो, 10 रुपीज का शेयर 9 रुपीज में Reissue किए तो 1 रुपीज क्या है, डिस्काउंट ऑन Reissue. अभी डिस्काउंट ऑन Reissue को मैं डिस्काउंट अकाउंट बोल के नहीं लिखता कभी भी, हम लोग इसको फोरफिटेड शेयर में लिखते हैं। क्यों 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 भैया, सुना, उसी शेयर का फायदा है, उसी शेयर का नुकसान है। 16-17 ठो अकाउंट खोल के कोई गोल्ड मेडल मिलने वाला नहीं है, तो हम लोग बोलते हैं 15-16 ठो अकाउंट नहीं खोल के उसी अकाउंट में ट्रीटमेंट कर दो। मतलब ये जो डिस्काउंट है इसके लिए क्या अकाउंट यूज करेंगे, फोरफिटेड शेयर। यानी शेयर जब डिस्काउंट में Reissue हो रहा है तो डिस्काउंट कौन से अकाउंट में डालेंगे, फोरफिटेड शेयर। यानी एंट्री क्या बना, bank account debit, forfeited shares account debit to क्या, इक्विटी शेयर कैपिटल। बात क्लियर हो रहा है? अब समझ, ये जो forfeiture और Reissue में कंपनी को फायदा हो गया, नहीं समझा मेरा बात, मतलब forfeiture जब किए थे तो 7 का फायदा, नहीं समझा, और जब Reissue कर दिए तो एक का डिस्काउंट मतलब नुकसान हो गया ना। तो समझ, 7 रुपए का फायदा आया पॉकेट में और 1 रुपए का डिस्काउंट यानी नुकसान गया, तो नेट में कितने का फायदा, 6 का फायदा। ये मेरा प्रॉफिट ऑन Reissue है, इसको क्या बोलते हैं, प्रॉफिट ऑन Reissue. एक चीज जरा बताइए, जो प्रॉफिट ऑन Reissue आया है कंपनी के पास, ऐसा प्रॉफिट कंपनी के पास रोज रोज आएगा? कंपनी का धंधा है क्या forfeiture Reissue? तुम लोग के लिए हो सकता है सप्ताह भर में चेंज हो जाता तुम लोग का, किंतु कंपनी ऐसा काम रोज रोज नहीं करेगा। मतलब ये जो हिस-, जो किस्सा हुआ ये once in a blue moon होगा। जो रोज रोज होता है उसको बोलते हैं रिकरिंग, और जो रोज रोज नहीं होता उसको बोलते हैं नॉन रिकरिंग। तो नॉन रिकरिंग मतलब मैं बोलूं ये जो प्रॉफिट 6 का दिखाई दे रहा है ये मेरा नॉन रिकरिंग प्रॉफिट है, और नॉन रिकरिंग प्रॉफिट को अपने लोग बोलते हैं कैपिटल प्रॉफिट। क्या बोलते हैं? Capital profit. और एक बात दिमाग में एकदम बैठा लो, दुनिया का सारा कैपिटल प्रॉफिट कैपिटल रिजर्व में जाता है। क्या बात बोले? दुनिया का सारा कैपिटल प्रॉफिट कैपिटल रिजर्व में जाता है। तो भैया ये जो 6 रुपया तुमको दिखाई दे रहा है ये क्या है? कैपिटल प्रॉफिट है। तो इसको हम लोग कहां डाल देंगे?
कैपिटल रिजर्व अकाउंट में डाल देंगे। अच्छा, ये छह रुपया कौन से अकाउंट में पड़ा हुआ है? हाँ देख, फोरफिटेड में डेबिट पड़ा हुआ है कि क्रेडिट? क्रेडिट है ना, सेवन का क्रेडिट, वन का डेबिट, तो नेट में छह रुपया क्रेडिट है ना, तो क्रेडिट को ट्रांसफर करने के लिए डेबिट करते हैं। तो फोरफिटेड शेयर का डब्बा से निकाल रहे हैं, तो फोरफिटेड shares अकाउंट डेबिट, समझ रहे हैं ना बात? कितना रुपया? छह। और कहां डालेंगे? दुनिया का सारा कैपिटल प्रॉफिट कैपिटल रिजर्व में जाएगा, इसीलिए हम लोग डाल देते हैं टू कैपिटल क्या? रिजर्व अकाउंट। कितना रुपया? छह रुपया। बोलो इतना दूर जो बोले समझ में आया? अभी हड़बड़ाना नहीं, मैंने ये नहीं बोला मेरा एग्जाम्पल खत्म है। बोलो इतना दूर समझ में आया? रुक जा, अब अगला सिचुएशन समझ। ये मेरा पहला सिचुएशन था, पहला, ठीक है ना। मान ले ऐसा सिचुएशन, मैंने एप्लीकेशन मांगा वो दे दिया, मैंने अलॉटमेंट मांगा वो बोला दिच्छी दिच्छी। अब दिच्छी दिच्छी करते करते ना कॉल का टाइम आ गया, कॉल भी मांगा वो बोला दिच्छी दिच्छी, गुस्सा आया बोला दिच्छी, मतलब फोरफिट कर लिए। तो अब जरा सिचुएशन समझ, अगर फोरफिट आज हुआ है तो इसको देख के बता हमको। पहला सवाल, हम अभी तक अपने शेयर होल्डर से कितना रुपया मांग लिए? दस पूरा मांग लिए, कॉल्ड अप है टेन, उसमें से वो कितना दे दिया? दो रुपया वो दे दिया। कितना रुपया नहीं दिया? आठ नहीं दिया, मतलब अरियर हो गया आठ रुपया का। समझ रहे हैं ना बात? अपने जब जर्नल एंट्री करने जाएंगे फोरफीचर का बच्चे, तो एंट्री तो यही रहने वाला है, तो मैं एंट्री को चेंज नहीं कर रहा हूं, एंट्री वही है, equity share capital debit to calls in arrear to forfeited shares. Value सोचने क्या होना चाहिए? कैपिटल में कितना डेबिट होना चाहिए? टेन, उसे दस मांगे थे, दस क्रेडिट हुआ है तो डेबिट भी टेन करेंगे। अरियर कितना था? आठ, यहां कितना जाएगा? दो। नहीं समझा बात? ठीक है, आगे इसको रीइश्यू करना था, मैं वापस से वही काम किया, दस का शेयर को नौ रुपए में रीइश्यू कर दिया। दस का शेयर को नौ में अगर रीइश्यू कर दिया तो वही वाला बात, bank debit, forfeited shares debit to equity share capital. Ten का शेयर को नाइन में रीइश्यू किया तो वन रुपीज क्या है? डिस्काउंट ऑन reissue. प्रॉफिट हो रहा है कुछ? हाँ, दो का फायदा एक का नुकसान, नेट में फायदा एक रुपया। बोलिए बात समझ में आया? पक्का ना? अगर इतना दूर समझ में आया तो मेरा लास्ट पड़ाव जरा समझो। एप्लीकेशन मांगा वो दे दिया, अलॉटमेंट मांगा नहीं दिया, मेरे को गुस्सा आ गया, हम वहीं के वहीं फोरफिट कर लिया, आगे कॉल किए ही नहीं, जा हम बोला यही नहीं देगा तो आगे क्या देगा, यहीं फोरफिट। सिचुएशन समझ रहे हैं? मेरा पहला क्वेश्चन, हम अभी तक उससे कितना रुपया मांग लिए? सात, कॉल्ड अप सात है, कितना रुपया वो दे दिया? तो पेड अप दो है, कितना रुपया अरियर है? पांच की आठ, पांच पक्का ना, क्योंकि जो मांगे नहीं वो अरियर हो ही नहीं सकता।
फोरफिट कर लिए शेयर। एंट्री जरा सोचो, इक्विटी शेयर कैपिटल डेबिट इस बार कितना आएगा? क्यों ये 3 रुपया? फेस वैल्यू तो 10 ही था ना, 10 ही लिखेगा, देख सब में 10 लिखे हैं। हाँ भैया मांगे ही नहीं, मतलब उसके अकाउंट में क्रेडिट हुआ ही नहीं, तो मांगे नहीं मतलब 3 रुपया क्रेडिट नहीं हुआ ना अभी तक उसके अकाउंट में, तो कैंसिल कैसे करोगे? अकाउंट में क्रेडिट होगा तभी ना कैंसिल करने के लिए डेबिट, क्रेडिट ही नहीं हुआ तो डेबिट नहीं होगा। तो कॉल्ड अप कितना है? 7, तो क्रेडिट हुआ होगा 7, तो कैंसिल कितना करेंगे? 7। अरियर कितना है? 5, यहां कितना जाएगा? 2। एक तो बात बोले, अमाउंट फोरफिट मतलब जितना रुपया मार लिया ना, सुन ले मेरा लाइन, जितना वो देता मार के रख लेते हैं, एकदम सिंपल, इतना दिमाग ही नहीं लगाना यार। क्या बोला? जितना वो देता है हम मार के रख लेता है, जितना वो देता है हम मार के रख लेते हैं। मार के रख लेना समझता है ना, तुम लोग का लैंग्वेज में बोल रहा हूं एकदम, ठीक है ना। अच्छा अब इसको रीइश्यू करना था, सुनो ना, इसको क्या करना था? रीइश्यू। मैंने ना कॉल करने से पहले रीइश्यू कर दिया इसको। कितना मैं रीइश्यू कर दिया मैं आपको बताता हूं। मैं इसको 6 रुपया में रीइश्यू कर दिया। कितना में रीइश्यू किया? जल्दी बोलो कितना का डिस्काउंट? 4 ना, 10 का शेयर 6, हाँ एक, क्योंकि मैंने बोला मैं रीइश्यू कहां किया? कॉल करने से पहले, तो कॉल अभी तक किए ही नहीं है, तो मेरे शेयर का कॉल्ड अप वैल्यू कितना है? 7 ही है, मतलब बाकी लोगों से कितना मांग रखे हैं? 7। तो ऐसे याद रखना, जितना बाकी का औकात होगा रीइश्यू का औकात भी वही होगा। क्या बोले? बाकी का औकात जितना का होगा रीइश्यू वाला का औकात। अब औकात देख के गुस्सा में कैसा शब्द यूज कर रहे हैं आप, याद रखने के लिए बोल रहे हैं। बाकी लोगों का औकात जितने का, रीइश्यू वाले का औकात भी उतने का। बाकी का औकात अभी कितने का है? 7 का। तो जिसको आज रीइश्यू कर रहे हैं उसका औकात भी 7। तो मैं ऐसे बोलूं 7 का माल 6 में रीइश्यू हो गया, नहीं समझा? 7 का माल 6 में, तो 1 रुपया का, सॉरी ऐसे लिखते हैं, तो 1 रुपया क्या हो गया? डिस्काउंट। तो भैया entry bank debit, forfeit share debit to capital, capital में कितना? राइट, 7 का माल 6, 1 रुपया डिस्काउंट, और profit on reissue 2 minus 1 that is कितना? जल्दी बोलो, क्या आपको ये बात समझ में आ रहा है? अच्छा ये तो मेरे पास एक ठो शेयर लेके एग्जांपल कर रहे थे, मैं बोलना भूल गया, मेरे पास 100 शेयर था, अब क्या करते? इंटू कर देंगे। और भैया और क्या इतना क्यों भाव खा रहे हैं, हो गया इंटू करना, इतना ही तो है। अब मैं नेट में बात करना चाहता हूं कि किस में कौन सा फिगर में लिख रहा हूं। कब ध्यान से देख, ये जो कैपिटल है ना, इसमें कभी 10 लिख रहे हैं कभी 7, इसमें कौन सा वैल्यू लिख रहे हैं एक्चुअली में? कॉल्ड अप वैल्यू। तो मैं ऐसे बोल रहा हूं, ये ऐसे स्ट्रेच में लिख रहा हूं, तुम लोग जब लिखेगा तो थोड़ा लंबा करके लिखना इजी रहेगा, इसलिए बोले थे बाद में लिखना। तो मैं बोलता हूं कैपिटल अकाउंट में क्या आता कोई पूछेगा तो समझ, मैं एरो देके लिख रहा हूं, याद रहेगा ऐसे। मैं बोल रहा हूं इसके अंदर तुम लोग ही बोला, इसमें क्या आना चाहिए? Called up value per share, yes और नो, मल्टीप्लाइड बाय कर देना नंबर ऑफ शेयर।
हाँ कि ना? अच्छा दिखाई दे रहा है ना? तो छोटा कर दें क्या, ये समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है ना? थोड़ा छोटा कर दे रहे हैं जिससे आप विजुअलाइज कर पाए। ऐसे ही कॉल्स इन अरियर में कभी थ्री, कभी एट, कभी फाइव, ये कौन सा फिगर है? जितना वो दे दिया कि जितना नहीं दिया? मतलब ये पेड पोर्शन है कि अनपेड? तो मतलब मैं इसके लिए ऐसे लिख दूँ कि दिस इज, हाँ, unpaid value per share multiplied by क्या, नंबर ऑफ shares हो जाना चाहिए। बात पकड़ में आ रहा है? और फोरफिटेड shares में क्या लिख रहे हैं? मैं बोलूं बैलेंस। अच्छा मैं, मैं जो बोल रहा हूं ठीक नहीं है, balance ten minus three seven, ten minus eight two, समझ रहा है? बैलेंस तो ठीक है, तो गंदा तरीका है, पर तुम लोग ठीक है, ठीक बोल रहे हैं। कौन सा? पेड अप वैल्यू। मैं बोला ना जितना रुपया वो दे दिया वही तो मार के रख लेते हैं, तो इसको बोले पेड अप वैल्यू पर शेयर है। हाँ ये हो गया पेड अप, दिखाई दे रहा है ना वैसे? हाँ ये paid up value per share multiplied में क्या किए? नंबर ऑफ shares. हाँ कि ना? जल्दी बोलो, जल्दी जल्दी, यहां तक एकदम क्लियर हो रहा है बात? अच्छा रीइश्यू के वक्त जरा देखते हैं बच्चे। रीइश्यू के पहले हमको ये बता, ये इक्विटी शेयर कैपिटल में कभी टेन कभी सेवन, ये कौन सा वैल्यू है? कॉल्ड अप वैल्यू। ऐसे बोले जिस तारीख को रीइश्यू कर रहे हैं उस तारीख का कॉल्ड अप। हम, हम सिंपली कॉल्ड अप लिख दे रहे हैं, किंतु मन में याद रखना यहां पर कौन सा कॉल्ड अप होता है? जिस तारीख को रीइश्यू कर रहे हैं उस तारीख को बाकी का जो औकात रहता है वही औकात, मतलब उस दिन का कॉल्ड अप। तो यहां पर हम लोग ऐसे लिख देते हैं वापस से, ये भी है called up value per share into क्या? Number of share. अच्छा ये एक रुपया क्या था? ये सब एक रुपया, ये क्या था? फोरफिटेड shares में क्या डाले थे? डिस्काउंट, डिस्काउंट ऑन रीइश्यू। तो दिस फिगर इज, हाँ, discount on reissue per share multiplied by क्या? नंबर ऑफ shares. और भाई ये नाइन सिक्स ये सब क्या है? जितना मैं रीइश्यू किए, रीइश्यू प्राइस बोलते हैं। तो इसका मतलब ये वाला जो फिगर है ये अपना है reissue price per share multiplied by क्या? Number of share. समझे कि नहीं? ये दोनों में देखो छह छह एक एक, ये क्या फिगर है? प्रॉफिट ऑन रीइश्यू। तो दोनों के लिए कॉमन ऐसे लिख देते हैं कि ये वाला क्या है? Profit on reissue per share multiply किससे कर देना? Number of shares. पहले बोलो अभी तक जो बोले बात समझ में आया क्या? क्लियर है? अब क्या काम है? छापना। तो छापो। एक्चुअली थोड़ा जगह बड़ा लगेगा, तो ऐसे है कि अगर तुम लंबा हटा सकता है दो पेज लेके तो हटा लो, या फिर कॉपी घुमा के भी लिख सकता है, तुम्हारी मर्जी है।